अज आप मिंदी की पुस्तक पढ़ेंगे कक्षा 3 की इसका नाम है अनाया चलिए पुस्तक कोलते हैं स्टुडेंट्स स्टुडेंट्स आपको पार्ट 8 के हाती दादा प्रशन उत्तर आपको मैंने काहता करने के लिए आई होप आपने कापी में किये होंगे चलिए एक बार मैं आपको एक्स्ट्रेन एक बार दुबारा से कर देदी इस वीडियो के माध्यम से आप दुबारा समझेंगे हाती ने दुकानदार से क्या मांगा क्या मांग की उसने देखी हाथी ने दुकानदार से चार कच्छे मांगे हाथी दादा बजार क्या लेकर गए हाथी दादा चाता लेकर बजार गए हाथी ने चूहे से क्या कहा हाती ने चिंगार कर चुहे से कहा कि मैं तुम्हें माफ नहीं करूँगा और तुम्हारी दुकान बंद करवा बूंगा क्योंकि तुम मुझे अच्छे नहीं लगी स्वेटर जर्सी क्या ढूनने लगी? स्वेटर जर्सी छिपने का स्थान भूनने लगी चुहे ने हाती से क्षमा मांगी, यानि माफी मांगी, आप इसे माफी भी लेख सकते, देखें स्टुडेंस, ये है शब्दार्ट, एक विक बड़ा, दो नाफ पैमाईश, माफ शब्दार्ट, अच्छा लगना, चिंगार, आवास, शर्ट, कमीज, दूबके, यानि छिपना, चाता, चतरी, स्टुडेंस, आई होप आपको ये काम समझ में आया होगा, ये पार्ट भी, कविता बहुत अच्छी है, आप इस कविता को दुबारा से पढ़ेंगे, समझेंगे और याद भी क किया होगी, इनकी पिक मैंने आपको सेंट की थी, एके स्टुडेंस, चलिए, नेक्स तम अगली क्लास में करेंगी, ओके बाइस्टूदिनस, टेक्यार आल आप ये, स्टेएफ और स्टेएफ और स्टेए हल्दी, ऑन थैंक्यों पो लिस्टी एल आपको ये, एलड़ी,